Dhokla बनता तो अच्छा है, वो फूलता तो है, लेकिन उसकी ऊपर की सरफेस ऐसी फटी फटी सी बन जाती है, या तो फिर dhokla तो नहीं, उसकी बर्फ़ी ही बन जाती है। ऐसा क्यों हो जाता है? सुबह की भागदौड़ में हम इसे बनाना चाहते हैं, अगर परफेक्ट dhokla नहीं बना तो हमारा काम भी बढ़ जाता है और मूड भी ऑफ हो जाता है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, आप ढोकले में मास्टर बन जाएंगे, ये गारंटी मेरी है। पूरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ आज आपको ये वीडियो मिलने वाली है। ढोकले की recipe instant suji ka dhokla आज हम बनाएंगे। आप ढोकले पे जाली देख सकते हैं, सुपर सॉफ्ट मॉइस्ट dhokla यहाँ पर बनकर तैयार है। वीडियो में बताए गए सभी ट्रिक्स को आप फॉलो कीजिए, आप भी ऐसे ही dhokla परफेक्ट बना पाएंगे, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। एक बाउल लेंगे और बाउल में एक कप हमने यहाँ पे बारीक वाली suji लेनी है। केक हो या dhokla, आपको suji बारीक वाली ही लेनी है। और एक कप suji के लिए हमने यहाँ पे सिर्फ आधा कप dahi का यूज़ किया है। वो क्यों, मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। यहाँ पे हमने आधा कप dahi का यूज़ किया है, इससे तो ये अच्छे से भीग नहीं पाएगा, तो इसके लिए हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी हमने यहाँ पे एक कप लिया है। अब जितना लगेगा ज़रूरत के अनुसार से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मुझे पूरा एक कप पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसको मिलाएंगे। अगर आपके पास suji बारीक वाली नहीं है तो मोटी वाली suji को आप एक बार मिक्सी में चला लीजिए। और इसे आप देखिए, हमने अच्छे से यहाँ पे पानी और dahi के साथ इसे मिला लिया है। इसमें सिर्फ तीन ही ingredients है, सिर्फ suji, dahi और पानी। इसे हम 10 मिनट के लिए ढककर रेस्ट होने के लिए रख देंगे। और एक तरफ मैंने कढ़ाई रख दी है, एक स्टैंड रख दिया है, उसमें पानी डाल दिया है और इसके ऊपर हम एक प्लेट रख देंगे, क्योंकि आज हम ये dhokla कटोरी में बना रहे हैं। तो कटोरियाँ रखने के लिए हम इसमें एक प्लेट रख देंगे। तो पहले हम इसको इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे और जिस कटोरे में हमें dhokla सेट करना है उसमें तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो ये dhokla किसी बर्तन में भी बना सकते हैं, लेकिन कटोरी में बनाएंगे ना तो वो दिखने में भी अच्छा लगता है और बच्चे को खाने में भी मज़ा आता है। इसे तेल से हमें अच्छे से ग्रीस करना है। अगर आपने तेल से अच्छे से नहीं ग्रीस किया तो dhokla चिपक सकता है। यहाँ पे देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। इसे हमें कायदे से 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखना ही है।
नहीं तो क्या होगा, ढोकले पर suji है ना अच्छे से फूलेगी नहीं तो वो ऊपर से ऐसे दाने दाने दिखाई देंगे। तो इसमें देखिए हमने टेस्ट के अनुसार नमक डाला है, हरी मिर्च डाली है कट करके और आधा चम्मच हमने इसमें पीसी हुई चीनी डाली है। आप कहेंगे पीसी हुई चीनी से dhokla मीठा मीठा सा बनेगा, ऐसा नहीं है, अच्छे से टेस्ट बैलेंस होगा। अब इसमें हमने एक चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल यहाँ पे हमें अनफ्लेवर्ड ऑयल लेना है। तो अब देखिए आप यहाँ पे दो तरह के eno के पैकेट आते हैं, एक रेगुलर वाला हरा और ये पीला कलर का है ना नींबू वाला। तो आज हम ये नींबू वाला eno यूज़ कर रहे हैं। तो इसके लिए हमने ये इसमें आधा कटोरी ही दही का यूज़ किया था, क्योंकि इससे ज़्यादा खट्टा हो जाता है। तो एक कटोरी दही अगर यूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा ही ऐसे खट्टा हो जाएगा। अगर आप वो हरे वाला पैकेट यूज़ करेंगे तो आपने अगर एक कटोरी भी दही लिया तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने पूरा eno का एक पैकेट इसमें डाल दिया है और ऊपर से थोड़ा सा पानी डालकर हल्के हाथ से इसे मिला लेना है। eno डालने के बाद हमें इसे रखना नहीं होता है, तुरंत ही हम किसी भी बर्तन में बना रहे हैं उसमें से ट्रांसफ़र कर लीजिए, उसे डाल दीजिए और सेट होने के लिए रख दीजिए। ये जो झाग होता है ना, ये जो बबल्स आते हैं ना, इससे हमारा dhokla अच्छे से फूल जाता है। और इतनी सामग्री से हमारे चार कटोरी यहाँ पे बनकर तैयार होंगे। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में dhokla बनाना है, एक कटोरी दो कटोरी भी आपके जितना आपको ज़रूरत हो इस हिसाब से बना सकते हैं, इसी रेशो से लगेगा वो। तो यहाँ पे देखिए इस कढ़ाई में मेरे तीन ही कटोरी आएंगे, तो मैंने इसमें तीन ही कटोरी रख दी है और जो एक बची है उसे मैं साइड में ही कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। उसमें भी वही हम रखेंगे, एक जाली रखेंगे, उसके ऊपर प्लेट और उसके ऊपर एक वो कटोरी रख दी है। हम देख रहे हैं बीस मिनट के बाद, तो देखिए मैं आपको सिर्फ दिखा रही हूँ। इसमें हम स्टिक डाल के देखेंगे, थोड़ा सा मुझे चिपचिपा सा लग रहा है तो इसे हम और पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, यानी कि स्टीम होने के लिए रख देंगे। अगर कढ़ाई में से पानी कम हो चुका है तो आप दूसरे बर्तन में पानी गर्म करिए और इसमें डाल दीजिए। सिर्फ गर्म पानी ही इस वक्त डालना है अगर कढ़ाई का पानी ख़त्म हो चुका है तो। ये मैं सभी बातें इसलिए क्लियर कर रही हूँ, अगर आप पहली बार में dhokla बना रहे हैं तो भी आपका dhokla परफेक्ट ही बनेगा और आपको छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना होगा। तो इसे हम और पाँच मिनट के लिए स्टीम होने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद हम चेक करेंगे। आप इसे पूरे पच्चीस मिनट के बाद भी चेक कर सकते हैं।
ये गैस की फ्लेम पर भी निर्भर होता है, 20 मिनट लगेंगे या 25 मिनट। इसे पूरे 25 मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए dhokla हमारा बहुत ही परफेक्ट फूल चुका है और आप देख सकते ऊपर का सरफेस भी बिल्कुल भी फटा-फटा सा नहीं है। तो चलिए अब हम इसे साइड में रख देंगे और इसके लिए एक तड़का बनाएंगे। तो तड़का पैन में मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल गरम हो जाए तो हम इसमें राई डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे और इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच तिल, सफ़ेद तिल। सूजी के ढोकले पर सफ़ेद तिल बहुत ही बढ़िया दिखते भी है और इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। और इसी तड़के में हम हरा धनिया भी डाल देंगे। तड़के में हरा धनिया डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। तो यहाँ पे यह dhokla भी हमारा ठंडा हो चुका है, तो इसे हम साइड से थोड़ा सा ऐसा निकाल लेंगे और ऐसे ऊपर से थपथपाएंगे ना तो अपने आप ही ये dhokla निकल जाएगा। वाह, परफेक्ट! आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट यहाँ पे हमारा dhokla बनकर तैयार है। बिल्कुल भी ये फटा नहीं है या बीच में दबा नहीं है, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर की जाली मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं, कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। ढोकले को देखकर ही आपको पता लग रहा है कि dhokla बिल्कुल ही परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। सुपर सॉफ्ट मॉइस्ट। अगर आप पहली बार भी ये dhokla बनाएंगे तब भी आपका dhokla इतना ही परफेक्ट बनेगा। सुबह की भागदौड़ में एक भी चूक किए बगैर आप इतना ही परफेक्ट dhokla बड़ी आसानी से बना पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बैटर बच चुका था तो इसमें मैंने छोटी कटोरी में रख दिया था। ये कितना क्यूट लग रहा है। तो चलिए हम इस ढोकले पर जो तड़का हमने बना के रखा था वो डालेंगे। आप इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Dhokla बनाते वक्त बैटर में भी हमने हरी मिर्च कट करके डाली थी। अगर आपको पसंद हो तो आप अदरक भी पीस कर डाल सकते हैं या फिर हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा dhokla बनकर तैयार है। Dhokla बनाते वक्त कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा, जैसे कि suji है वो हमें बारीक वाली ही suji लेनी है और अगर सोडा और बेकिंग powder घर में नहीं है या आप डालना नहीं चाहते तो eno डालना है। और eno अगर आप नींबू वाला डाल रहे हैं तो दही हमें यहाँ पे आधा कटोरी ही लेनी है। आप dhokla देखिए, मैंने ऊपर से पूरी तरह से दबा दिया था, फिर भी वो अपने शेप में अपने आप ही आ गया है। चलिए अब मैं इसे आपको काट के भी दिखा रही हूँ। तो देखिए कितना मॉइस्ट है, आपको काटने से ही पता लग रहा है। और इसके अंदर की जाली देखिए आप, परफेक्ट, नो फेल recipe है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। आशा करती हूँ मैं सभी बातें यहाँ पे क्लियर कर चुकी हूँ और भी आपको कोई दिक्कत है, dhokla बनाने में कोई परेशानी आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं और आपके कोई सुझाव हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। इतने बढ़िया ढोकले के लिए एक लाइक तो बनता है और शेयर तो करना ही है, ताकि आपके फ्रेंड्स और परिवार वाले एक भी चूक किए बगैर सूजी का परफेक्ट dhokla एक ही बार में बना सके। और चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद।